नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं TV30 India और मैं हूं आपके साथ राजदीप तोमर। दर्शकों, इस वक्त की बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के हाथरस से आ रही है। आइए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर पर।
हाथरस में धूमधाम से मनाया जा रहा है 125वां आर्य समाज स्थापना दिवस। स्थापना दिवस के मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में विधायक अंजुला माहौर एवं भाजपा जिलाध्यक्ष गौरव आर्य ने उपस्थित होकर हवन यज्ञ किया। आर्य समाज द्वारा पहलवान रामेश्वर को सम्मानित भी किया गया। इस मौके पर कन्या गुरुकुल एवं मातृछाया के बच्चों ने शोभा यात्रा भी निकाली।
हाथरस में आज आर्य समाज के 125वें महोत्सव के उपलक्ष्य में आज कार्यक्रम किया जा रहा है और जो मुख्य अतिथि हमारी जो आर्य समाज की हैं, आज की जो मुख्य अतिथि हैं, जानते हैं उनसे, जो डॉक्टर पवित्रा जी हैं, किस तरह ये कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है मैडम?
आर्य समाज सासनी गेट, जिसके 125 वर्ष पूर्ण होने पर ये समारोह बड़ी धूमधाम और प्रसन्नता से किया जा रहा है। स्वामी महर्षि दयानंद सरस्वती, जिन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की और उस आर्य समाज की स्थापना के पीछे उनका जो उद्देश्य था, एक श्रेष्ठ सदाचारी चरित्रवान युवकों का, युवतियों का निर्माण करना, एक ऐसे समाज का निर्माण करना। स्वामी महर्षि दयानंद ने अनेकों कार्य किए इस समाज के अंतर्गत। छुआछूत को मिटाया, वेदों का ज्ञान कराया, दलितों का उद्धार किया, जाति पात के भेद को नष्ट किया, सबको गले लगाया, अनाथों का रक्षक आर्य समाज बना। तो विभिन्न कार्यक्रम स्वामी महर्षि दयानंद का जो मंतव्य था और उनका उद्देश्य था, वो कोई जाति नहीं था, मजहब नहीं था, उनका एक उद्देश्य था कि इस देश के अंतर्गत एक श्रेष्ठ सदाचारी, धर्मात्मा, परोपकारी, देशभक्त एक ऐसे समुदाय का, समूह का यहाँ पर निर्माण हो, जिससे कि जो हमारी भारतीय ऋषियों की परंपरा है, एतत् देश प्रसूतस्य सकासादग्र जन्मन स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन पृथिव्याम सर्वमानवः, अर्थात ये देश वो पवित्र देश है जहाँ पर ऋषियों के चरणों में बैठ करके विदेशी लोग भी आचरण की शिक्षा ग्रहण करते थे। उस परंपरा का अनुगमन करने के लिए स्वामी महर्षि दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना की। उसी विचारधारा को ये आर्य समाज लेकर के उसका प्रचार और प्रसार कर रहा है।
मेरे साथ हैं जो अध्यक्ष जी हैं आर्य समाज के, जो हाथरस से हैं, और उनसे भी जानते हैं ये कितने दिन तक कार्यक्रम चला है और किस तरह का कार्यक्रम रहा है। जी
आर्य समाज सासनी गेट हाथरस का ये 125वां।
महोत्सव हम लोगों ने बड़े ही उत्साहपूर्वक दिनांक 11, 12 और 13 नवंबर को मना मना रहे हैं, जिसका कार्यक्रम कल 11 नवंबर शुक्रवार से प्रारंभ हो चुका है। आज द्वितीय दिवस का कार्यक्रम प्रारंभ हुआ, जिसमें बड़ी संख्या में शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें कन्या गुरुकुल हाथरस शासनी की कन्या मातृछाया गुरुकुल सात आगरा रोड, उसके बच्चे बाल कन महर्षि दयानंद बाल विद्या मंदिर के बच्चे और दीप इंटर कॉलेज मेंढू के बच्चे, इन सब लोगों ने भाग लिया। और हमारे जो भारत केसरी पहलवान हैं रामेश्वर जी और उनके अन्य साथी करीब 35 पहलवान हमारे साथ इस कार्यक्रम में उपस्थित रहे और शहर में लोगों ने पुष्प वर्षा कर और जगह जगह स्वागत कर सभी लोगों का स्वागत किया और वो सभी धन्यवाद के पात्र हैं। अब कल का, का आज शाम का कार्यक्रम भी होगा और ये कार्यक्रम कल तक चलेगा। कल प्रातः यज्ञ भजन उपदेश के कार्यक्रम होंगे। दोपहर को महिला कार्य सम्मेलन होगा, जिसमें हमारे मुख्य अतिथि हैं पवित्रा जी और हमारी निष्ठा जी विद्यालंकार जी, जो कि लखनऊ से पधारी हैं, उनके भव्य कार्यक्रम और प्रवचन होंगे और रात्रि को कार्यक्रम भी होगा और जो लोग बाहर से आए हैं उन सभी का यहाँ सम्मान भी होगा। और महर्षि दयानंद के ने जो हमको दिया है, हम महर्षि दयानंद के सिपाही हैं, उनके कार्य को आगे बढ़ाने में हम अपना जो भी तन मन धन से होगा उसको आगे बढ़ाने में अपना सहयोग प्रदान करते रहेंगे।
आर्य समाज से जो कार्यक्रम जो आयोजित किए जा रहे हैं, जो तीन दिन चला है ये कार्यक्रम, और इसके बारे में बता रहे थे। हाथरस से Dev Prakash, TV30 India news.
अब आपका पसंदीदा चैनल TV30 India Uttar Pradesh एवं उत्तराखंड के प्रतिष्ठित केबल नेटवर्कों एवं ओटीटी प्लेटफॉर्मों के साथ साथ गूगल प्ले स्टोर पर भी उपलब्ध है। अपनी क्षेत्रीय खबरों के लिए तुरंत डाउनलोड करें TV30 India का Android App और जुड़े रहें TV30 India के साथ।